गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? बढ़िया, ठीक है ठीक है। फ्रेंड्स आज लेंगे सम नंबर इलेवन। यहाँ पे देर आर सर्टन एक्सपेंसेस यानी टेन टाइप्स ऑफ एक्सपेंसेस दिए हुए हैं। हमें तय करना है कि कौन सा एक्सपेंसेस कौन से हेड के नीचे जाएंगे। तो फ्रेंड पहला वाला है सेल्स। तो सीधी बात है सेल्स है तो ये तो बिजनेस का मेन प्रिंसिपल एक्टिविटी हो गई, तो उसको सेल्स से तो रेवेन्यू आएगी, सीधी बात। तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन बोलते हैं क्योंकि वही बिजनेस का कोर बिजनेस है। सेल्स एक्टिविटी वही कोर बिजनेस है बिजनेस का, सेल्स करना। सैलरी, अब सैलरी एम्प्लॉई को दी जाती है तो सीधी बात है एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस में चला जाएगा। थर्ड है interest and dividend received, received है तो सीधी बात है कि इनकम हो गई, तो अब ये बिजनेस की इनकम नहीं है ये, क्योंकि आप आपके पास कंपनी के पास फंड अवेलेबल हो, सरप्लस फंड अवेलेबल है, तो कंपनी ने कहीं पे पैसे इन्वेस्ट कर दिए तो सरप्लस था, तो ये बिजनेस एक्टिविटी नहीं हुई, पर तो वही पैसे इन्वेस्ट किए तो उसके ऊपर उनको कंपनी को कोई इंटरेस्ट मिल रहा है या डिविडेंड मिल रहा है, तो which is known as a other income. फिर स्क्रैप से कोई पैसे मिल गए तो स्क्रैप भी आप भंगार हुई है स्क्रैप, तो वो बेच रहे हो और कोई इनकम मिल रही है तो वो भी आपकी कौन सी इनकम हो गई, अदर इनकम हो गई। डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन तो बिजनेस का कोर, आप फिक्स एसेट्स को यूज़ करते जाओगे, आप इलेवेंथ कॉमर्स में पढ़ चुके हो, तो ये सीधी बात है कि डेप्रिसिएशन, वही डेप्रिसिएशन ही हेड आएगा उसका, ठीक है। नेक्स्ट फिर है हमारे पास टेलीग्राम एंड पोस्टेज, तो वही सीधी बात है आपके बिजनेस के अदर एक्सपेंसेस में चले जाएंगे। इंटरेस्ट ऑन लोन, आपने पैसे मार्केट में से, बैंक में से कहीं से भी बोरो किए हुए तो ये आपका फाइनेंशियल एक्सपेंडिचर हो गया। कौन सा एक्सपेंडिचर हो गया, फाइनेंशियल। फिर है बोनस, बोनस किसको दोगे आप, अपने एम्प्लॉई को ही, तो सीधी बात है कौन सा एक्सपेंडिचर लगेगा आपका, एम्प्लॉई बेनिफिट एक्सपेंडिचर, यानी जो भी पै-, पैसे आप एम्प्लॉई को पे कर रहे हो, ठीक है, तो वो आपका एम्प्लॉई बेनिफिट एक्सपेंडिचर हो जाएगा। और बैंक चार्जेस और सेल सेल्स एक्सपेंसेस जो भी बिजनेस के ही एक्सपेंडिचर है, ठीक है, रेगुलर बेसिस पे पे किए जाते हैं, तो ये आपके हो गए अदर एक्सपेंडिचर में इंक्लूड हो जाएंगे। डन। तो फ्रेंड यही हेड के अकॉर्डिंग आपको एक्सपेंडिचर को डिसाइड करना होता है। अब फ्रेंड सम नंबर ट्वेल्व है। फ्रेंड्स यहाँ पे देख लो आप, तो हमें क्या बना के देना है उनको, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बना के देना है अकॉर्डिंग टू कंपनीज एक्ट 2013। ये रहा। तो सीधी बात है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में होता क्या है फ्रेंड्स, आपकी जो इनकम है यानी रेवेन्यू हो गई, यहाँ पे ये वर्ड लेते हैं, उसमें से आपको एक्सपेंडिचर माइनस कर रहे हैं, ठीक है। तो कौन सी ऊपर की ये दोनों साइड है, यानी ऊपर के दो शेड्यूल है, यानी ये दोनों ऊपर की साइड होती है वो इनकम के लिए होती है, वे तो मैं यहाँ पे आपको शो कर रहा हूँ। तो हमें पढ़ के पता चल जाना चाहिए कि वो इनकम में आएंगे या एक्सपेंडिचर में आएंगे, ठीक है। इनकम में से आप एक्सपेंडिचर को माइनस करेंगे तो आपको मिल जाएगा प्रॉफिट बिफोर टैक्स, उसमें से आप टैक्स माइनस करेंगे तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यानी पैट, प्रॉफिट बिफोर टैक्स यानी पीबीटी, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यानी पैट, बराबर। पीबीटी कैसे आएगा, तो इनकम में से आप एक्सपेंडिचर को माइनस कर लो, ठीक है, यानी रेवेन्यू में से एक्सपेंडिचर को माइनस कर लो, डन। तो किस तरह से कौन सा इनकम में आएगा और एक्सपेंडिचर में आएगा, now we have to decide, income में आएगा या एक्सपेंडिचर में। तो सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ ध्यान से, कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंज्यूम, तो सीधी बात है कि ये हमारा एक्सपेंडिचर हो गया, ठीक है। Change in stock of finish goods, ये भी नीचे की साइड ही आएगा फ्रेंड्स, ध्यान से सुनिएगा। Change in finish good stock, ये रहा दोनों के दोनों, ये हमारे एक्सपेंडिचर हो गए, done. Next, employee salary and provision for employee, तो सीधी बात है कि हमारे एक्सपेंडिचर में चले जाएंगे, एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंडिचर में। सेल्स, ये हमारा कोर बिजनेस का इन रेवेन्यू हो गई, तो इनकम फ्रॉम ऑपरेशन तो ऊपर की साइड पे आएगा, रेवेन्यू साइड पे। इंटरेस्ट पेड है, ये हमारे फाइनेंशियल एक्सपेंडिचर हो गए तो एक्सपेंसेस में आएंगे। ऑफिस एंड सेल्स एक्सपेंडिचर, तो सीधी बात है, तो ये हमारा अदर एक्सपेंडिचर हो गए, ठीक है, तो वो एक्सपेंडिचर में आएंगे। डेप्रिसिएशन ऑन फिक्स एसेट, ये हमारा डेप्रिसिएशन हो गया, एक्सपेंडिचर में आएंगे। Profit on sale of assets, friend ये ध्यान से सुनना, profit on sale of assets वो हमारी फ्रेंड रेवेन्यू इनकम नहीं है, एसेट्स को आपने सेल किया हुआ है फ्रेंड्स, ठीक है। नेक्स्ट, फिर तो टैक्स फिफ्टी परसेंट है, तो वो तो जैसे आप इनकम में से एक्सपेंडिचर को माइनस करोगे तो ये रहा फ्रेंड्स, ये हमारा थर्टी फाइव थाउजेंड जो भी है वो अदर, अदर इनकम। तो अदर इनकम वाली कौन सी फ्रेंड्स, तो ये अदर इनकम है जो हमारी वो कौन सी आएगी, तो ये profit on sale of assets, सीधी बात है कि अदर, ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर नहीं है, ये हमारी हो जाएगी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस यानी अदर इनकम।
तो फिर क्या करना है फ्रेंड्स, ये जो इनकम का टोटल, यानी ये कोर बिजनेस वाली इनकम, यानी इनकम फ्रॉम ऑपरेशन, और ये profit on sale of on any fix asset other income में चली जाएगी, ठीक है। तो उन उसमें से ये टोटल हो गया आपका रेवेन्यू का, ये सारे के सारे आपके एक्सपेंडिचर हो गए। इनकम में से एक्सपेंडिचर को माइनस कर लोगे, यानी थर्टीन लाख फाइव थाउजेंड में से और ten lakh thirty five thousand minus करोगे तो पीबीटी आ जाएगा, यानी प्रॉफिट बिफोर टैक्स 270, उसका 50% टैक्स माइनस कर लो, यानी 270 का हाफ कर लो, आधा 135, तो आपको पैट मिल जाएगा। पैट आपका हो जाएगा 135। ये हमारा टैक्स हो गया, ये टैक्स अमाउंट है 135। डन। तो फ्रेंड इस तरह से आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को बना सकते हो, ठीक है। तो उसकी प्रैक्टिस करिएगा friend profit and loss account की, बहुत ही ईजी सम है, अच्छी तरह से हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड ये हमारा सम नंबर हमारा मेरे ख्याल से, ठीक है, 12 कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो उसकी अच्छी तरह से प्रैक्टिस करिएगा। Have a good day.